Hello students, today's question is solve A B C D E five digit number multiplied by the A. The answer equal to six digit number, same digits E E E and E, six times E. Question का क्या मतलब है कि फाइव डिफरेंट डिजिट्स लेनी है जिसमें कि मल्टीप्लाई हमको किसका करना है, फर्स्ट डिजिट का। इधर से लेफ्ट हैंड साइड से फर्स्ट डिजिट ए और ए सेम होना चाहिए और जो प्रोडक्ट आएगा वो ये लास्ट डिजिट है, वही सिक्स डिजिट्स में आनी चाहिए। अब इसको सॉल्व करने के लिए हम लोग देखते हैं कि ए की क्या वैल्यू ली जाए और ई की क्या वैल्यू आएगी। ठीक है, अगर हम लोग ए इक्वल टू वन लेके चलते हैं, सपोज ए इक्वल टू वन, तो अगर ए इक्वल टू वन लेंगे तो यहाँ वन लगा देंगे, डिफरेंट डिजिट और वन का मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर क्या आएगा, सेम। ठीक है, तो लेकिन ये पॉसिबल नहीं है क्योंकि वन का डिजिट क्या है, पॉसिबल नहीं है, यानी ए हम लोग एक वन के बराबर नहीं ले सकते। अब हम लोग देखेंगे कि टू थ्री फोर से लेके कौन सी डिजिट्स को ले सकते हैं। तो देखिए एक चार्ट बनाया है मैंने सिंपल समझाने के लिए। अगर ई को हम लोग वन से लेके नाइन तक कुछ भी लें और ए को टू से लेकर नाइन तक, क्योंकि वन तो ले ही नहीं सकते। अब सभी का प्रोडक्ट लिख लिया है, टू इंटू वन टू ऐसे करके इन सब का प्रोडक्ट लिया है। अब समस्या है कि फर्स्ट डिजिट ए और मल्टीप्लाई ये ए और आना चाहिए ई, यानी इन दोनों का जो मल्टीप्लाई होकर ई वाली डिजिट आनी चाहिए। तब देखिए अब यहाँ पर हम लोग खोजेंगे ऐसा नंबर कि मल्टीप्लाई भी हो रहा हो ये, तो देखिए थ्री इंटू फाइव, यहाँ देखिए थ्री इंटू फाइव फिफ्टीन। अब यहाँ पर क्या है, ए अगर थ्री है तो ई फाइव में मल्टीप्लाई करेंगे तो लास्ट डिजिट फाइव आएगी, यानी पॉसिबल है। अगर यहाँ फाइव है और यहाँ थ्री है तो फिफ्टीन, यहाँ भी फाइव आ गया और यहाँ भी फाइव आ गया, यानी हमको इसका मल्टीप्लाई करके ये दोनों डिजिट सेम होनी चाहिए। देखिए और लेते हैं, आपका आएगा नेक्स्ट आएगा सिक्स इंटू टू ट्वेल्व। देखिए टू के साथ मल्टीप्लाई कर रहे हैं, लास्ट डिजिट टू है। अब ये देखते जाइए, ठीक है, यहाँ फोर का मल्टीप्लाई कर रहे हैं, लास्ट डिजिट फोर, फाइव का कर रहे हैं, यहाँ भी लास्ट डिजिट फाइव, ये फाइव वाला तो आ ही जाएगा क्योंकि फाइव का मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो फाइव तो सभी में आ रही है। ठीक है, फिर सिक्स का मल्टीप्लाई कर रहे हैं सिक्स में तो थर्टी सिक्स आ रहा है, और सिक्स का ये कहाँ से देख रहे हैं, ऊपर एट है, यहाँ भी एट जिसमें आ रहा है, यहाँ सिक्स है जहां जिसमें सिक्स आ रहा है, यानी ई और जो प्रोडक्ट है वो तो सेम आ रहा है ना। यहाँ पर देखिए यहाँ अगर सिक्स आ रहा है, ठीक है, तो इसमें कितने का मल्टीप्लाई करें, यहाँ भी सिक्स आना चाहिए। तो हम लोग ये दोनों डिजिट को सेम यहाँ देख रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर पॉसिबल कितने बन गए आपके, one two three four five six seven, यानी कोई भी नंबर है ए और ई इनमें से ही होगा, लेकिन ए और ई बराबर नहीं है।
A is not equal to E. तो जब ए और ई बराबर नहीं है तो यहाँ पर दो समस्याएं आपकी खत्म हो गई। ये नंबर हम लोग नहीं ले सकते क्योंकि दोनों फाइव फाइव है, फाइव इंटू फाइव ट्वेंटी फाइव, यानी ये नहीं हो सकता और ये सिक्स इंटू सिक्स नहीं हो सकता। तो अब आपके पास कितने पेयर बच गए? देखिए पहला एक बचेगा ए थ्री फाइव बचेगा, थ्री इंटू फाइव हम लोग ले सकते हैं। दूसरा सेवन फाइव, तीसरा नाइन फाइव। पहले यहाँ देखिए मल्टीप्लाई से three into five, seven, seven into five, nine into five, और इधर से लीजिए सिक्स इंटू टू, पेयर और बनेगा सिक्स इंटू टू हो सकता है, सिक्स इंटू फोर हो सकता है और सिक्स इंटू एट। यानी मेरा ए इनमें से हो सकता है थ्री सेवन नाइन में सिक्स हो सकता है और जो ई है वो फाइव टू फोर एट, इनमें से कोई हो सकता है। अब हम लोग इनको चेक करते हैं। यानी हम लोगों ने A is not equal to E था तो दो पेयर ऑलरेडी हटा दिए। अब मैं ए और ई में यहाँ पर पेयर ले रही हूँ। पहले सिक्स ये वाले लेते हैं, सिक्स टू, फिर सिक्स फोर और सिक्स एट। यानी मेरा क्वेश्चन है ABCDE multiplied by A equal to E into E into, मतलब सॉरी ई इंटू नहीं, E six times, same digit six times. और अगर हम लोग इसको लिखें ABCDE equal to क्या हो जाएगा, E into E six times divided by A. इसको हम लोग ऐसे भी तो लिख सकते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई हो रहा है, आंसर ही आ रहा है। तो अब हम लोग यहाँ पर चेक करते हैं। देखिए पहला पेयर लेंगे सिक्स टू के लिए, ठीक है, ए की जगह सिक्स और ई की जगह टू, वन टू, इसको सिक्स टाइम्स लिख लें, डिवाइडेड बाई सिक्स। जब डिवाइड करेंगे तो आंसर आएगा थ्री सेवन जीरो थ्री सेवन, इस तरीके का। लेकिन ABCDE five different digits हैं, तो ये तो आपका ABCDE के बराबर नहीं हो सकता क्योंकि सारी ही डिजिट क्या हैं, डिफरेंट हैं। दूसरा पेयर चेक करते हैं हम सिक्स फोर को, ठीक है, तो फिर वही करेंगे फोर डिवाइडेड बाई सिक्स, ओके। तो जब इसको डिवाइड करेंगे तो यहाँ आएगा सेवन फोर जीरो सेवन फोर। ये भी पॉसिबल नहीं है क्योंकि सारी ही डिजिट यहाँ पर सेवन फोर सेवन फोर आ गई और कोई भी दो डिजिट आप में सेम नहीं है। अब नेक्स्ट लेंगे सिक्स एट, इसको चेक कर लेते हैं सिक्स एट, यानी ए इक्वल टू सिक्स और ई इक्वल टू एट।
अब इसको सिक्स से डिवाइड करेंगे तो आएगा one four eight one four eight. यहाँ भी डिजिट्स रिपीट हो रही हैं, कोई भी दो डिजिट नहीं है, यानी ये भी मेरा नंबर नहीं है। नेक्स्ट, अब अगले पेयर में चलते हैं जो सेवन वाला था। तो ये था सेवन, एक था थ्री फाइव सेवन फाइव, ओके। तो पहले थ्री फाइव को लेते हैं। तो थ्री फाइव में क्या होगा आपका, फाइव फाइव फाइव, ई तो फाइव है ना, डिवाइडेड बाई थ्री। अब देखिए यहाँ से डिवाइड करेंगे तो one eight five one eight five ऐसा कुछ आएगा, यानी ये भी आपका ABCDE के बराबर नहीं है क्योंकि डिजिट्स रिपीट हो रही हैं। फिर नेक्स्ट पेयर पे हम लोग चलेंगे सेवन फाइव, ठीक है। फिर वही डिवाइड करना है हमको इसी फाइव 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 को सेवन से। अब देखिए यहाँ डिवाइड करने पर आ रहा है सेवन नाइन थ्री सिक्स फाइव, यानी ऑल डिजिट्स आर डिफरेंट। ये मेरा ABCDE है। यहाँ से हमको क्या पता चल रहा है, ए इक्वल टू ए क्या हो गया seven, B nine, C three, D six and E equal to five. ठीक है, अब आप लोग इसको चेक कर सकते हैं। Seven nine three six five multiplied by seven, first digit same थी seven, and the last digit E, यही आना था, बार बार रिपीट होना था, तो प्रोडक्ट यही आ रहा है। ठीक है, ए और ए सेम, ये ए थी, यहाँ पर ए था, ये ई और ये ई। तो आंसर है seven nine three six five multiplied by seven equal to five lakh fifty five thousand five hundred fifty five. Okay.